गुड आफटरनून बचो आज हम सेकिंड में means of transport पढ़ेंगे means of transport होता है कि जब इनसान को एक जगा से दूसरी जगा जाना होता है तो वो किस किस मतलब वाइकल का वो यूज करता है तो पहले जमाने में क्या करते थे वो टांगा गारी में या बैल गारी में बैठके एक जगा से दूसरी जगा जाते थे तो लेकिन जैसे जैसे modernization हो गई तो उसकी वज़ा से अब हमारे ट्रांसपोर्ट में भी बहुत सारी development हुई है तो यहांपे मैंने कुछ ट्रांसपोर्ट लिखे हैं वाइकल्ज लिखे हैं जिनके नाम यहांपे लिखे हुई है नमबर वन में आता है टांगा जिसको आप जानते यो गोडा गारी इसको गोडा खींचता है दूसरी है बस वो भी आपको पता है कार, वैन, स्कूटर, मोटर साइकल, ट्रेन, ट्रेन होती है, रेल, वो बड़े बड़े शहरू में होती है, एरो प्लेन, शिप, आटो, रिक्षा, तो ये जो चीज़ी है, इन ट्रांस्पोर्ट वाइकल्स के थुरू, हम एक जगा से दूसरी जगा अराम से जा सकते हैं, एक तो हमारा टाइम बजटा है और हमें मतलब इसमें सेफ्टी भी रहती है, तो ये जो शिप है, शिप में मुझाब आप मतलब कहीं पर मका, मदीना जाना होता है, तो बड़े बड़े ये जहाज होते हैं, समुन्दरी जहाज, तो इसमें लोग शिप में भी जाते हैं, एरो जो ये बस, कार वगेरा इन में कम आदमी बैठ सकते हैं लेकिन जो ट्रेन है, एरो प्लेन है, शिप है इसमें एक समय में बहुत सारे लोग एक जगा से दूसरी जगा जाते हैं आज का चैप्टर खतम होता है थैंक्यू